जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की। जीवन में हम सुखी कैसे हो सकते हैं, सुख की प्राप्ति के लिए क्या करना चाहिए, सुख कैसे मिलते हैं, जी हाँ, यही हम आपको छोटी सी वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार, हमारे शास्त्रों के अनुसार सुख दो तरह से प्राप्त किया जा सकता है। जी हाँ, सुख प्राप्ति के दो साधन हैं। पहली बात, अगर हमारी हाथ की लकीरों में लिखा है कि हमें सुख मिलना है तो हमें सुख जरूर मिलेगा। अगर हमारी हाथ की लकीरों में लिखा है तो सुख, संपत्ति, धन, वैभव, आनंद हमें जरूर मिलेगा। तो ये तो पहली बात हुई। और मान लीजिए हाथ की लकीरों में, किस्मत में सुख नहीं है, सुख संपत्ति आनंद नहीं है, तो फिर सुख कैसे मिल सकता है? तो हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार, शास्त्रों के अनुसार, जो मनुष्य पूरी श्रद्धा भावना से भगवान की भक्ति करते हैं, मन लगाकर भगवान की आराधना करते हैं, हर क्षण भगवान को याद रखते हैं, जो भगवान की प्रसन्नता के लिए सब कार्य करते हैं, ऐसे भक्तों का भाग्य भगवान बदल देते हैं। ऐसे भक्तों की हाथों की लकीरें भगवान अपनी कृपा से बदल देते हैं। और जब भगवान अपने भक्त का भाग्य बदल देते हैं तो भक्त को जीवन में सुख, संपत्ति, आनंद प्राप्त हो जाते हैं। भगवान चाहें तो एक क्षण में अपने भक्त को सभी तरह के सुख, संपत्ति, आनंद दे सकते हैं। भगवान एक क्षण में अपने भक्तों की सभी मनोकामनाओं को पूरा कर देते हैं। तो बात स्पष्ट है कि सुख दो तरह से मिलता है। पहली बात, या तो हमारे हाथ की लकीरों में, हमारे भाग्य में, हमारे किस्मत में सुख लिखा हो तो सुख जरूर मिलेगा। अगर हमारी हाथ की लकीरों में, हमारे भाग्य में, हमारी किस्मत में सुख नहीं है तो भगवान की भक्ति से सुख मिलेगा, मिलेगा और जरूर मिलेगा। जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की।